बारा रुपए बारा रुपए में आजकल क्या मिलता है लाभार्थी 18 से 70 साल की उम्र का कुई भी व्यक्ति जिसके पास अपना बैंक खाता हो सुरक्षा दुरगटना में मृत्य होने पर आपके परिवार को मिलेगी दो लाख की राशी दोनों आखों की दृष्टी छिन जाने पर या दोनों हाथ या दोनों पैर की विकलांगता हो जाने पर भी मिलेगी दो लाख की राशी और एक आख की दृष्टी छिन जाने या एक हाथ या पैर की विकलांगता हो जाने पर मिलेगी एक लाख की राशी देखिए मैं जानता हूँ भावी जी आपके बाजू में बैठ कर देख रही होगी अब उनके सामने ये बोलना ठीक नहीं लेकिन अगर किसी दिन भगवान न करे कहीं यम्राज की हिट लिस्ट में आपका नंबर लग गया तो नमस्कार खुराना स्वरम में आपका स्वागत है केवल 12 रुपे में आप प्रधान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना का लाब ले सकते हैं क्या है ये योजना आपकी उम्र 18 से 70 साल के बीच एक बैंक अकाउंट और उसी बैंक अकाउंट से आप 12 रुपे कटवा कर इस योजन का लाब ले सकते हैं इसका पिरियड होता है एक जून से 31 में तक तो एक जून से पहले यानि हर साल 31 में तक आप अपने बैंक से संपर्क करकर इस स्कीम के अंत्रगत 12 रुपे डेबिट करवाईए और एक साल के लिए आपको एक्सिडेंटल इंशॉरंस मिल जाएगा नेच लेकिन नैचरल केलेमिटी पर होने वाली मौत पर भी इसका क्लेम दिया जाता है तो हर साल 31 में के पहले 12 रुपे अपने बैंक अकाउंट से डेबिट करवाएं और साल भर केवल 12 रुपे में अपने आपको इंशॉर करें भारत सरकार द्वारा 2015 के बजट में ही इस स्कीम क घुष्णा की गई थी लेकिन अगर तो भी कुछ लोगों को इसकी जानकारी नहीं है तो वह इसका लाब उठा सकते हैं भैया कितना हुआ? 49 छुटा रख लीजिए अरे सुनी सुनी मैडम एक मिनेट एक रुपया वापस कीजिए यह एक रुपया रखे बहुत काम आएगा आपके चलो जूटा यह एक रुपया बड़े काम की चीज है प्रधान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना है इसमें हर महीने अगर आप किवल एक रुपय के एसाब से यानि सालाना बारा रुपय भरते रहे तो भगवान न करे कभी आपके साथ दुरगटना हो जाए आप इकलांग हो जाए कोई कान हो नहीं हो जाए तो आपको और आपके परिवार को इससे बीमा योजना के तहत दो लाख रुपय धनराशी मिल सकती है तो जाए और बांध लीजे अपने प्रियेजनों के भविश्य पर ये एक रुपय का सुरक्षा कवच प्रियेख जाए करते है प्रियाए तो जाए does देग जाए आप मुह जाए फिरें